यहाँ कह रहा है कि स्टेटमेंट पर विचार करते हुए करेक्ट स्टेटमेंट को खोजना है, सही कथनों को खोजना है। तो पहला है मनुष्य का जैविक विभव। एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा, इन्वायरमेंट इकोलॉजी के क्वेश्चन को सॉल्व करते समय, यहाँ तक कि ज्योग्राफी, साइंस, इकोनॉमी के भी क्वेश्चन को सॉल्व करते समय मेरा यह मानना है कि इंग्लिश के ऑप्शंस को भी देखते हुए चलना है, क्योंकि जो यहाँ जैविक विभव दिया है उसे यहाँ पर बायोटिक पोटेंशियल के रूप में देखकर हम समझ सकते हैं कि बायोटिक पोटेंशियल एक टर्मिनोलॉजी है, बेसिक कॉन्सेप्ट है। बायोटिक का मतलब हो गया जैविक और पोटेंशियल का मतलब हो गया क्षमता। अब किसी जीव की क्षमता को हम कैसे समझते हैं, परिभाषित करते हैं, तो किसी जीव की क्षमता को हम उसके प्रजनन क्षमता के रूप में देखते हैं, यानी जिस जीव की प्रजनन क्षमता अधिक होती है, जिसको आप कह सकते हैं जिसमें फेकंडिटी रेट अधिक होता है, संतानों को उत्पन्न करने की क्षमता अधिक होती है, उस जीव का बायोटिक पोटेंशियल भी अधिक होता है। ठीक है, तो एक टर्म है जिसका मीनिंग पता रहना चाहिए। अब यहाँ कह रहा है कि मनुष्य का जैविक विभव चूहे से अधिक होता है। अब सोचिए कि कोई व्यक्ति अगर इस टर्म का मीनिंग जानता रहेगा कि बायोटिक पोटेंशियल किसे कहते हैं, तो उसके बाद वह अपने कॉमन सेंस को भी अप्लाई करके इस प्रश्न का जवाब खोज सकता है कि मनुष्य के द्वारा जो बच्चे पैदा किए जाते हैं और चूहे के जो बच्चे होते हैं, तो जहाँ चूहे होते हैं जब उनके बच्चे होते हैं तो कई छोटे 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 चूहे आपको एक साथ चूहों के बच्चे दिखाई देंगे, तो कहेंगे इस आधार पर तो सीधी सी बात है कि मनुष्य का के जैविक विभव से चूहे का जैविक विभव तो कई गुना अधिक होता है। यानी यह स्टेटमेंट क्या है, गलत है। कब यह सही होता है, जब लिखा रहता कि चूहे का बायो-, बायोटिक पोटेंशियल मनुष्य से अधिक होता है तो सही होता है। ठीक है, एक और बात ध्यान रखिएगा, एक यहाँ से स्टेटमेंट को समझना है, मेटाबॉलिज्म, उपापचयी क्रियाएं। तो जहाँ एक तरफ हम किसी जीव की क्षमता का अध्ययन करते हैं तो उसके बायोटिक पोटेंशियल को देखकर समझते हैं, तो वहीं दूसरी तरफ किसी भी जीव के द्वारा उसके वृद्धि और विकास के लिए उसके शरीर के अंदर मेटाबॉलिक एक्टिविटीज होती हैं, जिसके जो आप बायोलॉजी में पढ़े भी होंगे और जानते भी होंगे, कैटाबॉलिज्म और एनाबॉलिज्म। जटिल कार्बनिक पदार्थ को डिकम्पोज करने की प्रक्रिया को हम कैटाबॉलिज्म कहते हैं। उसके लिए हमें कहीं ना कहीं उसे डिकम्पोज करने के लिए हमें ऊर्जा की आवश्यकता होती है, और जब हम डिकम्पोज करते हैं तो उसके बाद जो है वही डिकम्पोज करने के बाद फिर से हम उसका, उसका हम उपयोग करते हैं तो हमें ऊर्जा की प्राप्ति भी होती है। और वहीं जब सिंपल मॉलिक्यूल जो है वो कॉम्प्लेक्स में कन्वर्ट होता है तो उसे हम एनाबॉलिज्म कहते हैं। यानी अगर ग्लूकोज ग्लाइकोजिन में कन्वर्ट हो रहा है तो एनाबॉलिज्म, और ग्लाइकोजिन ग्लूकोज में कन्वर्ट हो रहा है कैटाबॉलिज्म, ग्लूकोज से हमें ऊर्जा की प्राप्ति हो रही है जिसका संबंध रेस्पिरेशन से है। आप सोचिए साइंस का कॉन्सेप्ट है, इसको अगर आप ध्यान रखें तो जिस मेटाबॉलिज्म के द्वारा ही कोई भी जीव अपने शरीर रूपी मशीन को चला पाता है, किसी भी कार्य को करने के लिए जो उसे ऊर्जा की आवश्यकता होती है उसका वो उपयोग कर पाता है, उस प्रोटीन का, अपने प्रोटीन का कह सकते हैं कि प्रोटीन को एक्युमुलेट कर पाता है जिससे उसका वृद्धि और विकास होता है। तो जैसे जैसे शरीर किसी भी जीव का आकार छोटा होता जाता है वैसे वैसे उस जीव में क्या होगा, वाटर कंटेंट कम होता जाएगा। तो आप सोचिए एक ऐसा जीव जो मरुस्थलीय प्रदेश में रहता हो, जहां जल संकट की समस्या है, जहां उसे जल संसाधन का प्रबंधन करना है, मैनेजमेंट करना है, जल की कमी वाले क्षेत्र में रहकर अपने अस्तित्व को बनाए रखना है, तो वहां उसका आकार क्या हो जाएगा, छोटा होगा। तो मरुस्थलीय क्षेत्र में रहने वाले जीवों का आकार इसलिए छोटा हो जाता है क्योंकि उन्हें अपने मेटाबॉलिज्म को बनाए रखने के लिए कम से कम जल का उपयोग करना होता है। तो एक ये भी कॉन्सेप्ट है जिसको आपको ध्यान में रखता है। बायो, एक तो हो गया बायोटिक पोटेंशियल, दूसरा हो गया मेटाबॉलिज्म। तो जहाँ पर जल की अधिकता होती है, जहाँ भोजन अधिक होता है, वहाँ पर विशालकाय जीव मिलेंगे जिनके शरीर का आकार बड़ा होगा, जिनमें, जिनके शरीर में पानी की मात्रा अधिक होगी और उनका मेटाबॉलिक एक्टिविटीज भी क्या होगा, अधिक होगा। ठीक है ना। अब देखिए, उच्च जैविक विभव से जनसंख्या में कमी आती है। High biotic potential leads to decrease in the population. तो कह रहा है कि अगर जिसका बायोटिक पोटेंशियल अधिक होगा, जिसका बायोटिक पोटेंशियल अधिक होगा, उसके, उस, उसके द्वारा तो बच्चे पैदा करने की क्षमता क्या होगी, अधिक होगी। तो इससे जनसंख्या में कमी आने की बजाय क्या होगी, वृद्धि होगी। तो इस आधार पर कहेंगे कि ना तो पहला सही है और ना ही दूसरा सही है, क्योंकि ये कब सही होता है, जब यहाँ होता है जनसंख्या में वृद्धि होती है। तो ना तो एक सही ना तो दो सही। अब देखिए, है यह प्रश्न इन्वायरमेंट इकोलॉजी में, लेकिन इस प्रश्न में जो टर्म यूज किया गया बायोटिक पोटेंशियल, ये टर्म बायोलॉजी का है, साइंस का है। इसकी सब, इस क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं इन्वायरमेंट इकोलॉजी की और रिवीजन किसका कर रहे हैं, बायोलॉजी का, वहाँ इंप्रूवमेंट कर रहे हैं। ठीक, देखिए सीधे मैंने पहले भी आपको कई क्वेश्चन डिस्कस करने के दौरान क्लियर किया था कि क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने के साथ रिवीजन का कार्य अच्छे ढंग से कीजिए और रिवीजन करते हुए अपने कॉन्सेप्ट को बेहतर करने के साथ कुछ नई बातें आए तो उसको अपने नोट्स में ऐड कीजिए और अपना इम्प्रूवमेंट भी करते चलिए। बेशक थोड़ा सा समय आपको ज़्यादा लगेगा, लेकिन इससे जो आपको बेनिफिट होगा वो आप इमेजिन नहीं कर सकते हैं। इसका आउटपुट बहुत अधिक होता है। इसलिए मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपको जहाँ तक हो सके लास्ट मोमेंट में भी एक ओवरऑल रिवीजन करा सकूँ, कुछ नई बातें भी अगर आपको जानने को मिले जिससे आपको लगे कि चलो फ़ायदा हुआ, जो नहीं जानते थे वहाँ यहाँ सीख गए तो और बेह-, बेहतर हो, हो सकता है। अब देखिए यहाँ पर स्टेटमेंट पर विचार करते हुए हमें करेक्ट स्टेटमेंट को पहचानना है। यहाँ पहला स्टेटमेंट है बैसिलस, बैसिलस थुरिंजिएंसिस का प्रयोग जैव उर्वरक के रूप में किया जाता है। यहाँ दो टेक्निकल टर्म है, एक बैसिलस थुरिंजिएंसिस और दूसरा बायो फर्टिलाइजर। सॉरी, यहाँ लिखा हुआ है, अ, बायो, हाँ बायो फर्टिलाइजर और बैसिलस थुरिंजिएंसिस। अब ध्यान दीजिए, जैव उर्वरक वैसे सूक्ष्म जीव को कहते हैं जो मृदा में उपस्थित होते हैं और मृदा में उपस्थित होने वाले इस प्रक-, ऐसे सूक्ष्म जीव मृदा के में पोषक तत्वों की मात्रा को बढ़ाते हैं या ये किसी वनस्पति में या फसलों में एंजाइम्स के संश्लेषण में सहायक होते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, दो तरह की चीज़ है, या तो ये पोषक तत्वों को उपलब्ध कराते हैं या एंजाइम के संश्लेषण में भी सहायक हो सकते हैं। और इस प्रकार के सूक्ष्म जीव के कारण मृदा की उत्पादकता में वृद्धि होती है, प्रोडक्टिविटी बढ़ जाती है, यानी ये मिट्टी की नमी को भी डिसाइड करते हैं। लेकिन और यहाँ बैसिलस थुरिंजिएंसिस जो है यह एक प्रकार का बैक्टीरिया है। बैसिलस थुरिंजिएंसिस एक प्रकार का जो बैक्टीरिया है, इसमें एक जीन मिलता है जिसे कहते हैं क्राइजीन, और यह जीन जिस प्रोटीन का संश्लेषण करता है वो स-, प्रोटीन है प्रोटैक्सिन।
इस प्रोटीन के कारण ही जब कोई भी कीड़ा इस बैक्टीरिया को खाता है तो उसके शरीर के अंदर आयनिक असंतुलन हो जाता है, यानी उनका, उसका जो इंटेस्टाइन होता है, आंत होता है, उसमें आयनिक असंतुलन हो जाता है, जिससे जिससे कहीं ना कहीं वह कीड़ा मर जाता है। और इस कारण से बैसिलस थुरिंजिएंसिस को बायोपेस्टिसाइड का नाम दिया गया है, जैव कीटनाशक के रूप में देखा जाता है। और इसकी, इसी विशेषता के कारण जैव तकनीक की सहायता से इसके क्राइजीन को निकालकर BT cotton, BT brinjal, BT टमाटर, जब आप क्रॉप्स के आगे सुनते होंगे बीटी किस्म के फसल, उसमें इस जीन को ट्रांसप्लांट किया जाता है, ऐड किया जाता है, जिससे कि उस फसल को अगर कोई कीड़ा खाए तो वो नष्ट हो जाए। तो यहाँ पर स्टेटमेंट क्या क्लियर है कि बैसिलस थुरिंजिएंसिस एक प्रकार का बायोपेस्टिसाइड है, ना कि बायो फर्टिलाइजर है। इसलिए स्टेटमेंट क्या हो गया, गलत है। और ये आप जानते भी होंगे, बहुत कॉमन है, लेकिन उसके साथ साथ कुछ चीज़ों को रिवाइज करते हुए चलिए कि बायो फर्टिलाइजर किसे कहते हैं, बैसिलस थुरिंजिएंसिस की कौन सी विशेषता इसे बायोपेस्टिसाइड बनाती है। दूसरा देखिए, Trichoderma is a biopesticide that control fungal disease in plants. तो ट्राइकोडर्मा जो है एक प्रकार का कवक है, और कवक अगर आप मुनेरा, प्रोटिस्टा और फंजाई की बात करें तो फंजाई का एक ये जीनस है, इसके कई स्पीसीज होते हैं और ये मिट्टी में बहुत ही तेजी से इसकी संख्या बढ़ती जाती है। तो जहाँ ट्राइकोडर्मा की प्रजातियाँ मिट्टी में उपलब्ध होती हैं वहाँ पर ये वहाँ के वनस्पति या फसलों को कीड़ों से बचाने का प्रयास करते, कार्य करते हैं, क्योंकि जो कवक होते हैं वो एक प्रकार से सेप्रोफिटिक भी होते हैं, वो क्या करते हैं, डिकम्पोजर का भी काम करते हैं। तो जहाँ पर ये ट्राइकोडर्मा होता है वहाँ पर वहाँ के फसल में कीड़े के लगने की या उस कीड़ों के कारण नष्ट होने की संभावनाएं कम हो जाती हैं। यानी कौन सा फंगल डिजीज से बचाने का कोशिश करते हैं। तो कहेंगे ये स्टेटमेंट तो करेक्ट है, पहला जो है ये बायोपेस्टिसाइड है और कवक के कारण होने वाले बीमारियों को ये कम करता है। और इस आधार पर दूसरा स्टेटमेंट अगर करेक्ट है, ठीक है, तो इसमें से या तो ए होगा या बी होगा। तो पहले से क्लियर है कि पहला गलत है तो ए तो नहीं होगा, लेकिन यहाँ पर पहला गलत है तो सी भी नहीं होगा। और अब बचा क्या, दूसरा स्टेटमेंट करेक्ट है तो यहाँ पर केवल दो होगा। ऐसे भी आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि पहला स्टेटमेंट बहुत ही कॉमन स्टेटमेंट था, उसके बेसिस पे आप दो को एलिमिनेट कर दिए। अब दूसरा स्टेटमेंट अगर आप नहीं जानते हैं तो आपको बी और डी में सेलेक्ट करना है। तो biopesticides are not easily decomposed as they are organic compounds. अब ध्यान दीजिए, कह रहा है biopesticides are not easily decomposed as they are organic compounds. तो बहुत ही कॉमन स्टेटमेंट है, कोई भी ऑर्गेनिक कंपाउंड, कार्बनिक पदार्थ जो होते हैं उनका आस विघटन आसानी से होता है, अकार्बनिक पदार्थों का विघटन आसानी से नहीं होता है। तो कहेंगे स्टेटमेंट तो गलत है, क्योंकि बायोपेस्ट जो भी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं वो ईजिली डिकम्पोज हो जाते हैं, और इसीलिए कहा जाता है कि हमें रासायनिक उर्वरक की जगह जैव उर्वरक के उपयोग को महत्व देना चाहिए, हमें रासायनिक कीटनाशकों की जगह जैव कीटनाशकों के उपयोग को महत्व देना चाहिए, क्योंकि इस प्रकार के जो जो पदार्थ होते हैं उनके कार्बनिक होने के कारण उनका आसानी से विघटन हो जाता है। तो ये गलत है। तो देखिए, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपके पास अगर बेसिक कॉन्सेप्ट होगा तो भी आप इस प्रश्न को सॉल्व कर दें, और दूसरा स्टेटमेंट जिसके बारे में अगर आप नहीं भी जानते हैं तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता है और आप एक सही उत्तर पे आ सकते हैं।